जय हिंद दोस्तों, आज बात करेंगे class 12th psychology chapter 1, जिसका नाम है मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नताएं। इसका हम फुल एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखेंगे। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मेरे दोस्त आपको बता दें, यह कक्षा 12वीं विषय मनोविज्ञान, जिसे इंग्लिश में साइकोलॉजी बोलते हैं, चैप्टर 1 जिसका नाम है मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नताएं। और जितने भी आपके होंगे वो सभी एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग किया जाएगा। तो अगर आपने एनसीईआरटी बुक खरीदा है तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर नहीं खरीदे तब भी आप ये वीडियो देखिए, लेकिन थोड़ा सा लंबा ही वीडियो होगा और आपको दूसरा वीडियो देखने की कोई ज़रूरत भी नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप किस तरह से पढ़ेंगे। और बहुत स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हम किस तरह से पढ़े हम आखिर अच्छा से अच्छा नंबर ला सके बोर्ड एग्जाम में। तो सबसे पहले समझिए टाइप आपको किस तरह से पढ़ना है। जैसे मान लीजिए चैप्टर 1 है, चैप्टर 2 है, चैप्टर 3 है, इस प्रकार का रहेगा, जिसका नाम रहेगा मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नता, और कुछ भी नाम हो सकता है। तो उसका सबसे पहले क्या करना है, फुल एक्सप्लेनेशन, जिसे लाइन बाय लाइन थ्योरी बोलते हैं, उसे पढ़ लीजिएगा, तब आपको सब्जेक्टिव में कोई दिक्कत नहीं होगा, प्लस एमसीक्यू में भी दिक्कत नहीं होगा, जब ये आप किए रहेंगे तब। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप ये वीडियो देखिए प्लस अपने कॉपी में नोट करते हुए चलिए, तब आपको सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव में दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और आपको इसी तरह का वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। और अच्छा लगे तभी करिए, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। और लाइक तो कर सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा वैसा नहीं लगता है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर मनोविज्ञान क्या है, व्हाट इज साइकोलॉजी, मनोविज्ञान क्या है, हम पढ़ रहे हैं मनोविज्ञान। चलिए यहाँ पर क्या कह रहा है, मनोविज्ञान क्या है, व्हाट इज साइकोलॉजी. देखिए साइकोलॉजी पढ़िएगा, थोड़ा सा धीरे धीरे पढ़ेंगे लेकिन बहुत ही अच्छा से पढ़ेंगे। जितना आप आगे चलेगा उतना ही आपको अच्छा लगेगा। वह शैक्षणिक व प्रयोगात्मक विद्या जो प्राणी, प्राणी में आपके दो प्रकार के आदमी आते हैं, जैसे मनुष्य हो गए, पशु होते हैं, दोनों के पास क्या है, प्राण है, तो ये प्राणी हो गया, ठीक है। कि मानसिक क्रियाओं प्रक्रियाओं, मानसिक मतलब मान मन के जो होता है उसके बारे में, मेंटल प्रोसेस, अनुभव तथा व्यक्त व अव्यक्त दोनों प्रकार के व्यवहार का क्रमबद्ध तथा वैज्ञानिक अध्ययन करता है, उसे हम मनोविज्ञान कहते हैं। देखिए दो प्रकार से मानसिक क्रिया प्रक्रियाओं का व्यक्त होता है, जैसे व्यक्त और अव्यक्त, दोनों प्रकार के व्यवहार को हम क्या कहते हैं, मनोविज्ञान कहते हैं, ठीक है। अब चलिए आगे चलिए, इस प्रकार आपको समझ में नहीं आएगा, चलिए दूसरे तरीका से हम कब समझाते हैं। तो दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि मनोविज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जो क्रमबद्ध रूप से सिस्टमेटिकली प्रेक्षणीय व्यवहार, ऑब्जर्वेबल बिहेवियर का अध्ययन करता है। क्या करता है, इसका भी अध्ययन करता है तथा प्राणी के भीतर, मतलब कोई जीवित व्यक्ति है उसके भीतर मानसिक एवं दैनिक प्रक्रियाओं जैसे चिंतन, भाव आदि तथा वातावरण की घटनाओं का अध्ययन करता है। थोड़ा समझिएगा, कोई प्राणी जीवित है, जैसे जानवर भी ले सकते हैं और मनुष्य को भी ले सकते हैं, उसके अंदर क्या क्या होता है, चिंतन होती, भाव होती और वातावरण की घटनाओं को हम अध्ययन करते हैं। किसमें? मनोविज्ञान में। ठीक है, मनोविज्ञान को व्यवहार एवं मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन भी कहा जाता है। किसका कहा जाता है? व्यवहार, मतलब किस प्रकार का उसका व्यवहार है और किस प्रकार का उसका मानसिक जो दिमाग है वो काम करता है। ठीक है, व्यवहार में मानव व्यवहार आता है और पशु व्यवहार। देखिए कभी कभी देखते हैं तो मानव भी किसी न किसी तरह से करने लगता है, कभी कभी जानवर भी ऐसा करने लगता है। ठीक है, तो ये आपकी किस में, मनोविज्ञान में पढ़ना है। तभी देखिए अगर धीरे धीरे पढ़िएगा तो आपको समझ में भी आएगा, अगर हम फास्ट बोलेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। थोड़ा सा लंबा वीडियो बनाएंगे लेकिन आपको बहुत ही अच्छा से समझाएंगे। ठीक है, चलिए, विल्हेम मैक्सिमिलियन वुंट, जो कि 16 अगस्त 1832 में इनका जन्म हुआ था, 31 अगस्त 1920 में इनकी मृत्यु हो गई थी, जो कि जर्मनी के थे। कहाँ के थे ये आपसे पूछा जा सकता है, कहाँ के थे, तो जर्मनी के थे। इनका जन्म कब हुआ था, तो 16 अगस्त 1832 में। मृत्यु कब हुआ था, तो 31 अगस्त 1920 में। ये क्या क्या थे? चिकित्सक थे, दार्शनिक थे, पर दार्शनिक प्राध्यापक थे। उन्हें आधुनिक वैज्ञानिक का जनक कहा जाता है। क्या कहता है? आधुनिक मनोविज्ञान का जनक, मतलब पितामह कह सकते हैं, जनक कह सकते हैं, इसे कहा जाता है। किसे? तो ये हमारे ये है इसको। ठीक है, याद रखिएगा, आपको एक नंबर आ सकता है। ये तो ज़्यादा खासा नहीं, लेकिन आगे चलिए आपको मना और अच्छा लगे। ठीक है, चलिए, मानव मानव प्रकारियों में व्यक्तिगत विभिन्नताएं कैसा होता है। जैसे देखिए कोई व्यक्ति है, उसमें किस तरह से, जैसे समाज में बहुत लोग हैं, मतलब पूरे दुनिया में बहुत लोग हैं, और उसमें विभिन्नताएं कैसी कैसी हो सकती है। चलिए बात करते हैं, संसार में जितने भी प्राणी हैं, मतलब प्राणी में जानवर और आदमी दोनों आते हैं, उन सभी में कुछ न कुछ विभिन्नताएं पाई जाती है। और देखिएगा तो उसमें कोई कलर लाल रहता है, कोई काला रहता है, कोई कोई उजला रहता है, कोई काला रहता है। ये देखिएगा तो सोचिएगा तो ये रहता है। ठीक है, सोचिए अगर पूरे संसार में एक ही रंग, चाहे लाल, हरा, नीला, पूरी दुनिया हो तो कैसा लगेगा? आप निश्चित ही कहेंगे कि वह सुंदर नहीं होगा। उसी प्रकार मनुष्य मनुष्य में भी अनेक प्रकार की विभिन्नताएं पाई जाती है। आप कहिए, देखिए बात हम आपको बताते हैं, आप संसार में रह रहे हैं, ठीक है, और वहाँ पर सोचिए कि हमेशा लाल ही लाल रहेगा, पूरी दुनिया लाल रहेगा या हरा ही रहेगा या नीला ही रहेगा, तो दुनिया अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा। देखिए कोई आदमी काला रहता है, कोई ब्लैक रहता, मतलब कोई सुंदर रहता है। देखिए गर्ल में ही भी देखिएगा तो कोई कोई सुंदर रहती, कोई कोई काली भी रहती है। ठीक है, तो ये प्रकार का होता है, बॉय में भी होता है। तो ये हमारे मनोविज्ञान में आता है। ठीक है, तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। आ गया ना? बहुत अच्छा। थोड़ा सा आपको अच्छा से समझाने की हम कोशिश करते हैं। ठीक है, चलिए, संसार में प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से शारीरिक विशेषताओं में भिन्न भिन्न होते हैं। देखिए, संसार में जितने भी व्यक्ति है वो सब शारीरिक मतलब कि शरीर में जो है ना कुछ न कुछ घटा और बढ़ा होता है। जैसे ऊंचाई किसी का हाइट बड़ा होता है, वजन किसी का कम होता है, किसी ज़्यादा होता है, शक्ति, बल, बालों का रंग आदि। वह व्यक्ति अधिक या कम बुद्धिमान व्यक्ति हो सकते हैं। देखिए, हम जैसे मान लीजिए आप ही है और आपके बगल में कोई दोस्त है तो वो तेज होगा या तो आप तेज होंगे, तो दोनों में अंतर है। कोई किसी का वजन ज़्यादा होगा तो किसी का वजन कम होगा, कोई काला होगा तो कोई उजला होगा। तो इस प्रकार के पाया जाता है विभिन्नता है, ठीक है। तो ये किसमें, मनोविज्ञान में ही पाया जाता है, ठीक है। संसार में जितने भी व्यक्ति हैं उनका व्यवहार अलग अलग होता है, उसे हम स्थितिवाद कहते हैं। क्या कहते हैं? देखिए, संसार में जितने भी लोग हैं उन सबका व्यवहार अलग अलग है। जैसे मान लीजिए आपका व्यवहार अच्छा है और आपके दोस्त का व्यवहार क्या है, बुरा है, अच्छा नहीं लगता है, तो ये व्यवहार पे डिपेंड करता है कि व्यक्ति किस प्रकार का व्यवहार करता है। ये सब के सब आपको किस पे, एनसीईआरटी बुक पे मिलेगा, आपको सभी के सभी एनसीईआरटी बुक से मिलेगा। और आपको पढ़ने में मज़ा कब आएगा, जब आप ये वीडियो पूरा देख लीजिएगा और एनसीईआरटी बुक को फिर पढ़ लीजिएगा, फिर एक बार ये वीडियो देखिएगा, तब आपको बहुत ही हंड्रेड परसेंट एक बड़े भाई के नाते हम करें, आपको बहुत ही मज़ा आएगा, ठीक है। चलिए, मनोवैज्ञानिक गुणों का मूल्यांकन, वैल्यूशन ऑफ साइकोलॉजी क्वालिटीज, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। मनोवैज्ञानिक गुणों का अर्थ किसी व्यक्ति के प्रशंसा से होता है। मनोवैज्ञानिक गुणों को समझने के लिए पहला चरण उसका मूल्यांकन। मानव के गुणों के मापन की विधि अनेक है। जैसे हरीश एक प्रभावी व्यक्ति है, इसमें हरीश में प्रभाविता होने की मात्रा संकेत करता है, ठीक है। हरीश में प्रभाविता का गुण है। देखिए, आप समझिए, एक बात हम इसमें समझाते हैं, ठीक है। मनोवैज्ञानिक गुणों का अर्थ क्या होता है? ये व्यक्ति की प्रशंसा, कोई व्यक्ति की प्रशंसा क्यों की जाती है, मतलब कि इसकी तारीफ क्यों किया जाता है। तो इसमें जैसे मान लीजिए एक हरीश नाम का एक लड़का है जिसमें एक गुण है, बहुत ही अच्छा गुण है, तो इसकी क्या हो रही है, तारीफ हो रही है, प्रशंसा हो रही है। तो एक तरीके से क्या है, गुण है तभी इसमें हो रहा है। तो अगर आप में भी जैसे मान लीजिए आपका नाम हीरा लाल है, मोतीलाल, कुछ भी नाम है, और इसमें क्या है, आप में बहुत ही अच्छा गुण है या बुराई है, तो ये आपकी क्या है, प्रशंसता होगी है, ठीक है। आपको बुराई के नज़र से देखे या तो अच्छाई के नज़र से देखे, यही आपको कहा जाता है मनोवैज्ञानिक गुणों का मूल्यांकन, ठीक है। आगे चलते हैं, चलिए आप बजाय बात करते हैं, किसी भी व्यक्ति का मूल्यांकन करने चाहते हैं तो सबसे पहले आपको संज्ञात्मक, सांवेगिक, सामाजिक आदि में कैसा व्यवहार या निष्पादन करता है इससे पता चलता है। जो व्यक्ति समाज में रहता है और उसका कैसा व्यवहार है, कैसे संज्ञात्मक है, वो किस तरह से कार्य करता है, ऐसे पता लगा सकते कि वो व्यक्ति कैसा है, ठीक है। ये भी आपको समझ में आ गया। चलिए, अब बात करते हैं मनोवैज्ञानिक गुणों के निम्नलिखित परीक्षण। मनोवैज्ञानिक के निम्नलिखित परीक्षण क्या-क्या हो सकते हैं इसके बारे में समझते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये वाली जो आप देख रहे हैं ये लाइन आपको हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत बार भी पूछा भी गया है, ठीक है। सबसे पहले बात आती है बुद्धि। बुद्धि आपको ऑब्जेक्टिव में एक नंबर और सब्जेक्टिव में दो नंबर का आता है, तो जो कि अगर आप बता दीजिएगा तो आपको दो नंबर कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। चलिए, बुद्धि पर्यावरण, चिंतन, चुनौती, साधन को समझने का बेहतरीन क्षमता है। क्या है? बुद्धि जो है चिंतन, चुनौती और संसाधन को समझने की सबसे बेहतरीन क्षमता है। किसी भी प्रकार के चिंतन हो गए, चुनौती आ गए, ये सब समझने की क्षमता होती है। किसमें? बुद्धि में। बुद्धि व्यापक रूप से विद्यालय शिक्षा से लाभ उठाने की योग्यता का ज्ञान होता है। कम बुद्धि वाले विद्यार्थी परीक्षा में इतना अच्छा निष्पादन नहीं कर पाता है, लेकिन जीवन के हर एक क्षेत्र में बुद्धि ही सफलता का मार्ग है। देखिए ये मेरे द्वारा लिखा गया, बुक से थोड़ा सा थोड़ा सा उठाया जाता है, ठीक है। देखिए जिसके पास बुद्धि अच्छा रहता है ना, तो वो किसी प्रकार के विद्यार्थी अगर कोई परीक्षा हॉल में बैठ जाता है, ठीक है, तो वो बहुत ही अच्छा नंबर ले आता है। और जो कम तेज रहता है तो उसका क्या होता है, वो अच्छा नंबर नहीं ला पाता है। लेकिन, लेकिन क्या कहते हैं, जीवन की हर एक क्षेत्र में, चाहे आप कहीं भी हैं, जैसे अभी को हम आपको बता दें, गूगल की बात बताते हैं, गूगल में आपको ना कोई डिग्री उग्री मान्यता नहीं, अगर आपके पास स्किल है तो आप ठीक है, ठीक है, समझ रहे हैं। तो वहाँ जीवन में हर एक क्षेत्र में आपको बुद्धि सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा समझ में आ गया। चलिए अभी क्षमता, यहाँ पर क्या रहा है, एप्टीट्यूड। अभी क्षमता का अर्थ है किसी व्यक्ति को उच्च प्रशिक्षण देकर अच्छा व्यक्ति बनाया जाता है। इसमें क्या होता है, किसी व्यक्ति को उच्च शिक्षा देकर, कैसे कह सकते हैं कि एक बच्चा है और उसमें एक टीचर लगा दिया जाए जो कि शुरू से ही अच्छा से अच्छा शिक्षा देकर उसे बढ़िया बनाया जाता है, तो ये हमारे इसमें आता है। अभिरुचि, किसी के बीच आपको समझ सकते हैं रुचि के इंटरेस्ट, किसी के चीज़ नहीं होता कि किसी हम अच्छा लग रहा है, तो ये होता है। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। अभिरुचि का अर्थ यह है कि किसी विशेष चीज़ों का में अभिरुचि होती है जो जीवन में संतुष्टि के साथ कार्य निष्पादन को उन्नत करता है, उसे हम अभिरुचि कहते हैं। जैसे मान लीजिए मेरा ही देखिए यूट्यूब में अभी इंटरेस्ट है, ठीक है, मान लीजिए तो ये मेरा क्या है, ये रुचि हो गया। अभी यूट्यूब में मेरा इंटरेस्ट है कि हम यूट्यूब पे काम कर रहे हैं, और ये इंटरेस्ट नहीं रहता तो करते नहीं, इसमें संतुष्टि हमें नहीं मिलेगा तो हम काम क्यों करेंगे। तो यही कहा रहा है कि अभी संतुष्टि आपको जिस चीज़ें मिले वही में आपको काम करना ही चाहिए। जैसे मान लीजिए आप ट्वेल्थ क्लास में है और आपको ट्वेल्थ क्लास में पढ़ने का मन नहीं करता है, तो ये असंतुष्टि, तो ये पढ़ना छोड़ देना चाहिए, ठीक है। चलिए आप बात करते हैं आपको चार नंबर पे कि व्यक्तिगत पर्सनालिटी का अर्थ। व्यक्तिगत का अर्थ व्यक्ति के प्रभावी या विनम्र से है, साथ ही साथ व्यवहार का भी क्षमता प्रदान करता है।
ठीक है, ये आपको क्षमता प्रदान करता है। अब आगे चलते हैं मूल्य। मूल्य मतलब वैल्यू किसी व्यक्ति का। मूल्य का अर्थ यह है कि राजनीतिक, धार्मिक या सामाजिक, आर्थिक के आदि मूल्य से कौन सा प्रभावी होता है। देखिए समाज में देखिएगा तो राजनीतिक, धार्मिक या सामाजिक सब चीज का होता है, ठीक है, वैल्यू होना चाहिए, राइट। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं बुद्धि किसे कहते हैं, इंटेलिजेंट, ठीक है, इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंट है, इंटेलिजेंट नहीं इंटेलिजेंस है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा स्पेलिंग में भी, ठीक है। अगर किसी बुद्धिमान व्यक्ति के व्यवहारों का परीक्षण करें तो आप पाएंगे कि वह शीघ्र सीख लेने की योग्यता और संबंधों को समझ लेने की योग्यता जैसे अनेक गुण होते हैं। चलिए इसमें बात करें, क्या बोल रहे थे कि देखिए कोई भी व्यक्ति, मान लीजिए आप ही है, ठीक है, उसमें क्या होता है, अगर आपका बुद्धि अगर अच्छा होगा, जैसे समझने की क्षमता अच्छा होगा, तो आप शीघ्र ही कोई चीज़ को सीख लेते हैं। जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं वाला, तो आप जल्दी ही सीख ले रहे हैं और संबंधों को भी समझ लेते हैं। जैसे कोई चीज़ बात बतौल भी हुआ गांव समाज में, तो ये आप जल्दी समझ लेते हैं। लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति रहता है जिसे समझ में जल्दी नहीं आता है। तो चलिए आगे चलते कौन कौन क्या क्या बोले हैं किसके बारे में, बुद्धि के बारे में। तो ये याद रखिएगा तो आपको पक्का ऑब्जेक्टिव में ज़्यादा काम आएगा जब आपको ऑब्जेक्टिव कराएंगे तब। ऑक्सफोर्ड के अनुसार देखिए, ऑक्सफोर्ड ने बुद्धि को प्रत्यक्षण करने, सीखने, समझने और जानने की योग्यता के बारे में बताया है। आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है सीखने, जानने और सीखने, समझने और जानने की योग्यता किसके द्वारा बोला गया था, तो ये ऑक्सफोर्ड के द्वारा। अल्फ्रेड बिने जिसके बुद्धि के विषय पर शोध कार्य करने वाले पहले मनोवैज्ञानिक थे। बिने साहब का कहना था कि बुद्धि से अच्छा निर्णय, अच्छा बोध, अच्छा तर्क करने की योग्यता को प्रभावित परिभाषित करता है, ठीक है। अल्फ्रेड बिने जो कहे हैं कि बुद्धि के विषय पर सबसे पहले शोध कार्य करने वाले जो थे हमारे, वो अल्फ्रेड बिने थे। एक नंबर ऑब्जेक्टिव में हंड्रेड परसेंट याद रखिएगा, ये वाला बहुत ही ज़्यादा आने का चांस रहेगा, ठीक है। नाइन्टी नाइन परसेंट हम कहते हैं आ जाएगा, बाकी आप डिपेंड एक परसेंट आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, ठीक है। और ये जो बुद्धि है उससे क्या कर सकता है, अच्छा निर्णय ले सकते हैं, अच्छा बोध हो सकता है, अच्छा तर्क कर सकते हैं, ये हमारे करता है, ठीक है। चलिए, और वेसलर के अनुसार देखिए, वेसलर के अनुसार बुद्धि बुद्धि व्यक्ति वह समग्र क्षमता है जिसके द्वारा बुद्धि जिसके द्वारा व्यक्ति संवेग चिंतन करने, उद्देश्य व्यवहार करने तथा अपने पर्यावरण से प्रभावी रूप से निपटने में समर्थ होता है। ये अपने पर्यावरण से निपटने में हमें प्रभावित करता है, ठीक है, पर्यावरण के। चलिए यहाँ पर भी आपको समझ में आ गया वेसलर के द्वारा। अब गार्डेनर और स्टर्नबर्ग के द्वारा, इनके अनुसार एक व्यक्ति, इनके अनुसार एक बुद्धिमान व्यक्ति न केवल अपने पर्यावरण से अनुकूल करता है बल्कि कुछ परिवर्तन भी करता है। मतलब इस गार्डेनर और स्टर्नबर्ग के अनुसार कहना है कि वह परिवर्तन पर्यावरण से नहीं बल्कि पर्यावरण में कुछ न कुछ परिवर्तन भी करता है, जैसा अभी चल रहा है उसी प्रकार का, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं बुद्धि के सिद्धांत। बुद्धि के सिद्धांत कौन कौन से दिए हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ इंटेलिजेंस, ठीक है। चलिए, बुद्धि के विषय पर शोध कार्य करने वाले पहले मनोवैज्ञानिक विनय साहब थे।
बीने ने बुद्धि की योग्यता का एक समुच्चय माना, जिन्होंने एक कारण, एक कारक सिद्धांत भी दिया है। देखिए एक कारक सिद्धांत भी दिया है, कौन? तो ये हमारे बीने साहब। आपसे पूछा जा सकता है एक कारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, तो बीने साहब के द्वारा, ठीक है। और बुद्धि के विषय पर शोध कार्य करने वाले पहले मनोवैज्ञानिक कौन थे, तो बीने साहब। ये दो ऑब्जेक्टिव आपको आने का चांस ज़्यादा रहता है, ठीक है। 1927 में चार्ल्स स्पीयरमैन ने बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत दिया था। बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स स्पीयरमैन ने दिया था, ठीक है। इन्होंने सामान्य कारक, सकारक और विशिष्ट कारक, बी कारक का प्रकाशन किया। कौन? तो ये हमारे चार्ल्स स्पीयरमैन ने। लेकिन ज़्यादा खासकर ये इंपॉर्टेंट रहता है कि द्विकारक सिद्धांत के परावर्तक कौन है, तो चार्ल्स मेसन। कब दिए थे? तो 1927 में दिए थे, ठीक है। सकारक क्या होता है, विकारक क्या होता है, इसके बारे में। इसमें प्राथमिक प्रभाव का निष्पादन करता है। प्राथमिक मतलब कि गाँव का। इसमें श्रेष्ठ गायक, वस्तुकार, वैज्ञानिक, खिलाड़ी आदि होते हैं। विकारक में आपको जो होते हैं क्या क्या होते हैं? श्रेष्ठ गायक मतलब बड़ा बड़ा गायक हो गया, वस्तुकार हो गया, वैज्ञानिक हो गया, खिलाड़ी, ये सब आते हैं। लेकिन प्राथमिक जो आते हैं आपके गांव स्तर के लोग आते हैं, जैसे खेती उती जब हो गया, ये सब आते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए, सहकारक का अर्थ क्या आता है? कृषि और जैसे किसान उसान हो गया, ये आते हैं। और बी कारक में आपके हो गए श्रेष्ठ गायक, वस्तुकार हो गया, खिलाड़ी, ये सब आते हैं आपके, ठीक है। समझ में आ गया। लुइस थॉर्सन, लुइस थॉर्सन के अनुसार जो आपके हैं प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का सिद्धांत बस प्रस्तुत किया गया है, किया है। उन्होंने सात प्राथमिक मानसिक योग्यताएं बताए हैं। देखिए इनके द्वारा जो है सात प्राथमिक योग्यताएं बताए गए थे, जो कि आपको लिखे नहीं है। अगर आप एनसीईआरटी बुक पढ़िएगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं था इसीलिए हम नहीं लिखे, लेकिन आप जाके एनसीईआरटी बुक में देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं बहुबुद्धि का सिद्धांत। बहुबुद्धि का मतलब कि एक से अधिक कर सकते हैं, उसमें कहा जा रहा है, ठीक है। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा लेकिन कोई दिक्कत नहीं, देख लेते कितना टाइम लगेगा अभी, आपको एक ही वीडियो में पूरा समझाया जाएगा, ठीक है। चलिए बहुबुद्धि का सिद्धांत मतलब एक से अधिक हो सकता है। बहुबुद्धि सिद्धांत के परावर्तक हार्डवर्ड, हावर्ड गार्डेनर है। इनके अनुसार बुद्धि कोई एक तत्व नहीं है। मतलब इनके अनुसार कहा जा रहा है कि किसके, इनके अनुसार कि बुद्धि जो है एक ही प्रकार के नहीं है, वह अनेक प्रकार के, बल्कि वह भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। किसी भी, किसी भी, किसी में कम तो होता है तो किसी में ज़्यादा होता है। देखिए आप समझिएगा, इसे हावर्ड गार्डनर ने बोला है कि बुद्धि में एक तत्व नहीं होता है, बल्कि उसमें विभिन्न प्रकार के होते हैं, किसी में कम तो किसी में ज़्यादा, तो किसी में समान होता है। उन्होंने आठ प्रकार की बुद्धिया का वर्णन किया है। कौन? तो ये हमारे हावर्ड गार्डनर ने किया, ठीक है, याद रखिएगा तो आपको याद आएगा। भाषागत हो गया, तार्किक गणितीय हो गया, देशिक हो गया, संगीतात्मक हो गया, शारीरिक गति संवेदी हो गया, अंतर्वेदिक हो गया, अंत व्यक्ति हो गया, प्रकृतिवादी हो गया। ये आपके आठ है, ठीक है, याद रखिएगा, आपको इम्पोर्टेंट ही है, ठीक है। चलिए, बहु का त्रिचापीय सिद्धांत, बहु का त्रिपा, बुद्धि का त्रिचापीय सिद्धांत हो रहा है, बोलने में भी थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, ठीक है। बुद्धि का त्रिचापीय सिद्धांत क्या होता है इसके बारे में, यह सिद्धांत रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने उन्नीस सौ पचासी में प्रस्तुत किया है। कब किया है? यह सिद्धांत रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने उन्नीस सौ पचासी में प्रस्तुत किया। किसका? बुद्धि का त्रिचापीय सिद्धांत। बुद्धि वह योग्यता है जिसमें बुद्धि वह योग्यता है जिससे पर्यावरण के प्रति अनुकूलित होता है, साथ ही साथ पर्यावरण का परिवर्तित भी करता है। देखिए, यह कहना, इसके कहने का अर्थ ये है कि जो बुद्धि है ना, इस जिससे पर्यावरण के प्रतिकूल होता है उसके प्रति अनुकूलित होबे करता है, लेकिन साथ ही साथ इसमें क्या होती है, कुछ न कुछ परिवर्तित भी होता है, परिवर्तन भी होता है, कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको भी समझ में आ गया ना। चलिए, बहुत अच्छा। बुद्धि का मूल्यांकन क्या कर रहा है? बुद्धि का मूल्यांकन सर्वप्रथम उन्नीस सौ पाँच में अल्फ्रेड बिने तथा थियोडर साइमन बुद्धि के मापन का सफल प्रयास किया था। क्या किया था? सफल प्रयास किया था, ठीक है। कौन थे ये? हमारे अल्फ्रेड बिने साहब। समझ में आ गया। चलिए, उन्नीस सौ बारह में एक जर्मन मनोवैज्ञानिक विलियम स्टर्नबर्ग ने बुद्धि लब्धि का संप्रत्यक्षण संप्रत्यय विकसित किया। कौन क्या था? तो ये हमारे संप्रत्यय किया था। कौन? विलियम स्टर्न ने किया था। ये भी याद रखिए, कब क्या था? उन्नीस सौ बारह में। कहाँ के थे? जर्मनी के थे। बुद्धि लब्धि के बारे में। अब बुद्धि लब्धि आगे चलेगा तो और मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है। यहाँ पर देखिए, ये आपके बुद्धि लब्धि हो गए, और बुद्धि लब्धि के बाद जैसे समझिए किसी का मानसिक आयु किस प्रकार उम्र है, कलानुक्रमिक आयु, कलानुमानिक, जैसे इसमें सौ से गुना कर, जैसे बारह वर्ष हो गया और दस से, उसे क्या करना है, सौ से इसे मल्टीप्लाई ये कर देंगे तो कितना एक सौ बीस निकलेगा। अब आगे चले ये समझ में आपको ज़्यादा खास कराना चाहिए, ठीक है। बुद्धि लब्धि वर्ग क्या है? वर्णनात्मक वर्णनाम जनसंख्या प्रतिशत। अब समझिएगा कितना क्या है। सत्तर से कम जो है बौद्धिक रूप से अशक्त होता है, मतलब कि वह अच्छा से काम नहीं कर सकता, जो कि दो पॉइंट दो ही है। कितना है? दो पॉइंट दो है। अब समझिएगा एक सौ तीस से अधिक, एक सौ तीस से अति श्रेष्ठ, मतलब कि बहुत ही अच्छा कर है। आइंस्टाइन के बारे में सुने होंगे, वही इसमें कहा आ सकता है, जो कि दो पॉइंट दो ही लोग है। कितना है? दो पॉइंट दो है, बहुत ही कम है, समझ सकते हैं। एक सौ बीस से एक सौ तीस श्रेष्ठ होता है, कह सकते हैं अच्छा है, तो ये भी बहुत ही कम है। लेकिन ये जो होता है उच्च औसत के, जो कि एक सौ दस से एक सौ उन्नीस आते हैं, वह सोलह परसेंट होता है। लेकिन ये ज़्यादा खास करते क्यों? क्योंकि ये मीडियम में है, बराबर में औसत बोला जा रहा है, जो कि नब्बे से लेके कितना, थोड़ा सा लंबा करते बड़ा करते तो आपको और अच्छा समझ में आएगा, ठीक है।
देखिए यहाँ पर 90 से 109 के बीच में जो होता है वह औसत है, जो कि 50% है। और आपको ज़्यादा जो पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा और ये पूछा जाएगा, दोनों के दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये भी पूछा जाता है जो कि 80 से जो नब्बे नवासी के जो बीच में होते हैं वो क्या होते हैं, समावर्ती निम्न औसत की होती है, जो कि अच्छा नहीं होता। और उससे भी कम होता है ये तो और ख़राब होता है, इससे भी कम होता है और ये ख़राब होता है, जो कि इसे कह सकते हैं जिसका बुद्धि जो है वह कम है, तो ये कम वाला है, ठीक है। और यहाँ से लिख सकते हैं हाई ले सकते हैं जो बहुत ही अच्छा है। और 130 वाले का तो और अच्छा 40 50 60 50 तक 60 तक होता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा है, ये बहुत ही 2.2 में ही रहता है। लेकिन जो औसत होता है, जो मीडियम बराबर में होता है, उसका ज़्यादा होता है लोग, ठीक है, दुनिया में। तो ये समझ में आ गया, चलिए बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। चलिए बुद्धि परीक्षण का प्रकार, बुद्धि परीक्षण के जो प्रकार है, टाइप ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट, ठीक है। बुद्धि परीक्षण के अनेक प्रकार है, जैसे व्यक्तित्व परीक्षण तथा समूह परीक्षण, शाब्दिक या अशाब्दिक वाचिक परीक्षण तथा निष्पादन परीक्षण, सांस्कृतिक निष्पक्ष तथा सांस्कृतिक अभिनत, ये सब बुद्धि परीक्षण है। क्या क्या आता है बुद्धि परीक्षण में, तो आपको सबसे पहले याद रखना है शाब्दिक परीक्षण होता है और अशाब्दिक परीक्षण होता है, सामूहिक भी होता है, ठीक है, निष्पाद परीक्षण भी होता है, ये सब आपको सांस्कृतिक परीक्षण निष्पक्ष होता है तथा सांस्कृतिक ये सभी आता है, ठीक है, ये सब परीक्षण में ही होता है, ठीक है। व्यक्तित्व परीक्षण में क्या क्या आता है, इसमें एक समय पर एक ही व्यक्ति का बुद्धि परीक्षण किया जा सकता है, साथ ही इसमें मौखिक अथवा लिखित रूप से उत्तर दिया जाता है। देखिए इसमें होता है व्यक्तित्व परीक्षण में एक व्यक्ति है उसी का परीक्षण हो सकता है और एक टाइम में, जिसे लिखित या मौखिक रूप से हम ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक आईएएस का इंटरव्यू, मान लीजिए कोई चीज़ का मान लीजिए इंटरव्यू है, जैसे मान लीजिए आपको अगर टॉपर बन गए, ठीक है, तो वहाँ पर आप एक आदमी गए हैं तो वहाँ पर आपको क्या होगा, मौखिक रूप से पूछा जाएगा, लिखित रूप से भी पूछा कभी कभी लिखवाएगा, लेकिन मौखिक रूप से ज़्यादा होता है, तो ये एक आदमी में आता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं समूह परीक्षण क्या होता है। समूह में आप सुन सकते हैं कि समूह के नाम से आप जान सकते हैं कि एक से ज़्यादा होगा। इसमें एक समय पर अधिक व्यक्तियों का बुद्धि परीक्षण किया जा सकता है। इसमें लिखित उत्तर दिया जाता है। जैसे परीक्षा में देखे होंगे समूह के साथ होता है, इसमें पचास सौ डेढ़ सौ लाखों बच्चे रहते हैं, तो इसमें क्या होता है, लिखित रूप से दिया जाता है। शाब्दिक परीक्षण में, शाब्दिक परीक्षण में मौखिक अथवा लिखित रूप से परीक्षण होती है। इसमें केवल साक्षर व्यक्तियों ही को ही दिया जा सकता है, मतलब इसमें पढ़े लिखे लोग को ही दिया जा सकता है शाब्दिक में। और शाब्दिक परीक्षण में, अशाब्दिक परीक्षण में चित्र द्वारा चित्र निरूपण का उपयोग किया जाता है, मतलब कि टीवी भी नहीं देखते हैं, उसमें चित्र के द्वारा दिखाकर उसे परीक्षण किया जाता है।
निष्पादन परीक्षण क्या होता है? इस परीक्षण में लिखित भाषा का उपयोग नहीं किया जाता है। क्या कहता है? लिखित भाषा का प्रयोग नहीं किया जाता है, सीधी सी बात। चलिए, भारत में बुद्धि परीक्षण, भारत में बुद्धि परीक्षण क्या क्या है? भारत में 1930 में एस एम मोहसिन ने हिंदी में बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया। सी एच राइस ने बुद्धि परीक्षण को उर्दू तथा पंजाबी भाषा में प्रयास किया। मतलब जैसे 1930 में क्या किया, एस एम मोहसिन ने हिंदी में बुद्धि परीक्षण किया, ठीक है, लेकिन उन्होंने क्या किया, उर्दू और पंजाबी भाषा में कौन किए, तो सी एच राइस ने किया था, ठीक है, परीक्षण किया था। ये भी याद रखिएगा, आपको याद रखना भी जरूरी है। चलिए, सांस्कृतिक, संस्कृति तथा बुद्धि, संस्कृति कल्चर एंड इंटेलिजेंस क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। बुद्धि हमें पर्यावरण से अनुकूलित होने में सहायता करती है, साथ ही साथ हमारे दैनिक जीवन के बारे में भी बताती है, जैसे रोना, माता की आवाज़ की ओर ध्यान देना, सूंघना, चलना, दौड़ना, ये सब क्या है, हमारे जीवन में आते हैं, ठीक है, सांस्कृतिक या बुद्धि के बारे में कह सकते हैं। अब आगे बात करते हैं, सांस्कृतिक का अर्थ यह होता है कि इसमें रीति रिवाजों, विश्वास, विश्वास, कला, सामूहिक व्यवस्था, इन सभी में सभी को संस्कृति कहा जाता है। देखिए, सांस्कृतिक अर्थ क्या होता है, जैसे आप गांव समाज में देखते हैं तो वहाँ पर कोई न चीज़ धर्म त्यौहार होता रहता है, हिंदू में अलग होता है, मुस्लिम में अलग होता है, तो ये सब क्या आता है, रिवाज हो गया ये सब, ठीक है, तो ये धार्मिक चीज़ में आता है। संज्ञात्मक, सामाजिक क्षमता, सांवेगिक क्षमता, ये सब तीन प्रकार के क्षमता है। क्या और है, और है उद्यमी क्षमता होता है, ये सब आपकी क्षमता है जो क्या अब लास्ट थोड़ा सा बचा हुआ है, बस थोड़ा सा आप देख लीजिए, मजा आ जाएगा। इस संवेदनशील, इस संवेदनशीलता में समझ, विभेदन क्षमता, समस्या समाधान की योग्यता तथा प्रभावी संप्रेषण की योग्यता है, ये सब आपकी याद रखना भी वाली बात है। जब तक आप कॉपी में लिखेगा नहीं तब तक आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। इसमें अपने से बड़ों, छोटों तथा वंचित व्यवस्था के प्रति प्रतिबद्धता, सम्मान, दूसरों की चिंता, दूसरे व्यक्ति के परिप्रेक्ष्य का सम्मान होता है, इसमें सामाजिक में होता है, ठीक है। जिसमें देखिए दूसरे के प्रति क्या हम सोचते हैं नहीं करते, ये सब बड़े को इज्जत करना, छोटों को किस तरह से हम बोलेंगे, ये आपके सामाजिक में आता है। सांवेगिक क्षमता में होता है, इसमें ईमानदारी, विशिष्टता, अच्छा आचरण तथा आत्म मूल्यांकन के बारे में बताया जाता है, ईमानदारी से कोई भी काम किया जाए। उद्यमी क्षमता, इसमें धैर्य, कठिन परिश्रम, सतर्कता तथा लक्ष्य निर्देशित व्यवहार। इसमें जो होता है आपको धैर्य रखना पड़ता है, कठिन परिश्रम करना पड़ता है। जैसे ट्वेल्थ में आ और आप चाहिएगा पढ़ा ना हो जाए, नहीं ऐसा नहीं होगा, आपको धैर्य रखना पड़ेगा और आपको कठिन मेहनत करना चाहिए, ठीक है। सांवेगिक बुद्धि जो कि आपको लास्ट इमोशनल इंटेलिजेंस होता है, ठीक है। यह बुद्धि का भावात्मक विचार है जिसमें सफल होने के लिए उच्च बुद्धि तथा उच्च बुद्धि लब्धि तथा विद्यालय परीक्षणों में अच्छा निष्पादन यह प्राप्त नहीं है, बल्कि चिंतन तथा व्यवहारों की योग्यता के सामने ही सामने ही बुद्धि इसमें अपने परिवार की समस्या रहती है, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। देखिए अब इसमें समझिए क्या कहने का अर्थ कर रहा है, ठीक है। सांवेगिक बुद्धि में आता है कि जैसे आप विद्यालय में ही जरूरी नहीं है, आप जो पढ़ लिख रहे हैं ये बुद्धि जो आपको विद्यालय में जरूरी नहीं है, नहीं आपको परिवार में जरूरी है। मेन बात कि आपके अपने परिवार में आप किस तरह से रहते हैं, ठीक है। चलिए सर्जनात्मक जो होता है क्रिएटिविटी, जो सर्जनात्मक अथवा रचनात्मक किसी वस्तु, विचार, कला, साहित्य से संबंधित किसी समस्या का समाधान निकालने आदि के क्षेत्र में कुछ नया रचना आविष्कृत करने या पुनर्सर्जित करने की प्रक्रिया है। यह एक मानसिक प्रक्रिया है जो भौतिक परिवर्तन को जन्म देती है, ठीक है। ये आपको पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है और थोड़ा सा और रुकेंगे मेरे दोस्त। देखिए ये चैप्टर पूरा कंप्लीट है आपका, लेकिन अगर आप सब सपोर्ट करेंगे तो चैप्टर टू आएगा और इस चैप्टर को फिर से एक बार आपको पढ़ाया जाएगा, जो कि और डिटेल के साथ इसी चैप्टर को थोड़ा सा और मज़ा से पढ़ाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको ये PDF चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आपके भाई बहन दोस्त दोस्त कोई भी जो कि टेंथ क्लास में है उसे आर डी एक्स बारे में जरूर बताइएगा, जिस यूट्यूब चैनल का नाम है R D X self study, ठीक है, टेंथ क्लास वाले के लिए तो आप ज़रूर बताइएगा। उसमें आपको अच्छा से अच्छा कंटेंट भी दिया जाता है टेंथ क्लास वाले में और इसमें भी। और आपको PDF पूरा का पूरा PDF है तो आप इस भी नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जय हिंद, जय भारत। प्लीज़ एक बार शेयर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Bye bye.